हेलो, नमस्कार। हमारे संगीत चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं ajay jha. वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे आग्रह करूंगा कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अधिक से अधिक जानकारी हासिल करने के लिए। और इसमें जो जानकारी आपको मिलती है वो क्लासिकल, गजल, भजन, मूवी सॉन्ग, ताल, रिदम, थ्योरीज, बहुत सारी चीजों की जानकारी आपको मिलती है। इससे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है आपको, इसीलिए निश्चित रूप से सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लें। और दूसरी बात, कमेंट्स करना ना भूलें। कमेंट्स करके आप हमें उत्साह बढ़ा सकते हैं और आपके कमेंट से हमें यह भी पता चलता रहता है कि आपको इसका कितना फायदा मिलता है। और मैं जो एक और बात कहना चाहूंगा वो ये कि अगर अच्छा लगे तो इसे शेयर भी करें और लाइक्स भी जरूर दबाया करें। ठीक है, तो आइए हम शुरू करते हैं इस गाने को। गाना है pate ki baat kahega kahega जब भी दीवाना, और इस गाने का ट्यून सेंस सीरीज का पार्ट वन मैं पहले रिकॉर्ड कर चुका हूं जो आप लोगों के सामने है, और मैं आशा करता हूं कि आप लोग उससे बहुत कुछ तैयार करने की कोशिश भी किए होंगे। अब मैं उसे हार्मोनीयम पर बजाकर दिखा रहा हूं। ट्यून सेंस में मैं केवल उसे हार्मोनीयम से बजा के गा करके दिखाता हूं, लेकिन हार्मोनीयम दिखता नहीं है उसमें, और उसमें कुछ टिप्स देता हूं कि खुद से हार्मोनीयम पर या Keyboard पर गाना कैसे निकाला जाए, उसके क्या मतलब पॉइंट्स हैं, क्या क्या चीजें हमें ध्यान रखने की जरूरत पड़ती है और क्या हमें सीखना पड़ता है। ठीक है, तो आइए मैं इसे बजा रहा हूं, आप बहुत ही ध्यान से देखें। एक चीज जरूर कहूंगा मैं कि बहुत ही धीमी गति से एक एक शब्द को ध्यान दें कि किन किन स्वरों पर कौन कौन सा शब्द बजाया जा रहा है। मैं बिल्कुल धीरे धीरे एक एक शब्द को बजाऊंगा और इसके दूसरे पार्ट में मैं इस गाने को पूरा म्यूजिक के साथ गा करके रिदम के साथ एक तरह से आपको बताऊंगा, ताकि आप समझ सकेंगे कि म्यूजिक किस तरह डालना है और गाने को किस स्पीड में किस तरह से गाना है। तो आइए इसको शुरू करते हैं और इसे मैं डी शार्प से बजा रहा हूं। इसमें मोस्टली जो है राग भैरवी के स्वर हैं, सभी कोमल स्वर हैं। ये है डी शार्प, इसके ये कोमल रे, कोमल ग, म, प, कोमल ध, कोमल नी, कोमल सा, तो ये स्वर अधिक प्रयोग किए गए हैं। और भैरवी जो है वो लाइट म्यूजिक का राग है, इसीलिए कभी कभी दूसरे स्वर भी मिक्स होते हैं इसमें, जो कि आप इस गाने में भी देखेंगे।
कैसे है ये देखें ध्यान से। pate ki baat kahega। बहुत ही धीमी गति से मैं गा रहा हूं, जबकि इसका स्पीड जो है अधिक है। अभी देखें, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना। ठीक है, एक बार फिर से देखें। pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना, मेरी सूरत पे न जाना। फिर से देखें, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना। यहां देखें, यहां शुद्ध रे का प्रयोग किया गया। फिर से देखें, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega. इसके बाद म्यूजिक देखें, एक म्यूजिक इस तरह बजेगा, ध्यान से देखें। इसका नोट्स अगर मैं बताऊं इस तरह होगा। मासा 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 मा ग रे सा रे सा नी ग नी ग नी ग नी ग नी सा नी धा प धा प मा। अब ये जो म्यूजिक बजता है जिस स्पीड में, वो इस तरह होगा थोड़ा। ये दो म्यूजिक इस तरह बजेगा। अब देखें आगे का म्यूजिक।
धा पा मा मा पा धा पा धा पा मा मा पा धा पा धा पा मा नी पा मा गा रे गा मा सा। ये है पहला म्यूजिक इसका, और भी इसमें है, ध्यान से देखें। एक बार फिर से मैं बजाता हूं, ये ध्यान से देखें। मा सा मा सा मा सा मा सा मा ग रे सा रे सा नी गा नी गा नी गा नी गा नी सा नी धा पा धा पा मा धा पा मा पा धा पा धा पा मा मा पा धा पा धा पा मा नी पा मा गा रे गा मा सा। उसके बाद जो म्यूजिक है वो इस तरह है। सारे सा नि धनी सारे सा नि धनी सा प सा सारे सा नि धनी सा प सा सारे सा नि धनी सा प सा मा प ध रे ग म सा। एक बार फिर से देखें। सा सारे सा नि धनी सा प सा प सा सा सारे सा नि धनी सा प सा प सारे सा नि धनी सा प सा मा प मा प ध रे ग म सा। फिर से देखें एक बार। सारे सा नि धनी सा सारे सा नि धनी सा प सा सारे सा नि धनी सा प सा सारे सा नि धनी सा। अच्छा, इसमें प सा के जगह म सा लें। सारे सा नि धनी सा म सा सारे सा नि धनी सा म सा सारे सा नि धनी सा म सा म प ध रे ग म सा। ठीक है, अब अंतरा देखें। वहां कुछ देर है प्यारे, बस तीन नोट है, सा सा नी ध ध ध ध। वहां कुछ देर है प्यारे, नहीं अंधेर है प्यारे, जो कुछ जो तुझको ना दिखाई दे, नजर का फेर है प्यारे, तो इसको इसके बीच में एक म्यूजिक है, वो इस तरह है, सा नि ध नि सा गा मा, वहां कुछ देर है प्यारे, नहीं अंधेर है प्यारे, जो तुझको ना दिखाई दे नजर का फेर है प्यारे। इस स्पीड में इसे गाया जाएगा। और दूसरी बार जो नजर का फेर है प्यारे वो इस तरह है, नजर का फेर है प्यारे, नजर का फेर है प्यारे। ठीक है। और इसके बाद फिर गाने का जो और शब्द है वो शब्द आप सभी जो है उसी नोट्स पर है, उसी जो भी आप बजाए हैं उसी के आधार पर है, तो उसमें बहुत ट्यून का अंतर बहुत नहीं है, तो उसमें जो है बहुत कुछ समझने का नहीं है। वो होगा जैसे तू बहकावे में न आना। अब ये जो है बिल्कुल वही है, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना, तू बहकावे में न आना, मेरी सूरत पे ना, सॉरी है उसका सब जग जाना, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega. अब ये गाना का जो स्पीड है वो इस तरह है, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना। वहां कुछ देर है प्यारे, नहीं अंधेर है प्यारे, जो तुझको ना दिखाई दे नजर का फेर है प्यारे।
वहाँ कुछ देर है प्यारे, नहीं अंधेर है प्यारे, जो तुझको ना दिखाई दे नजर का फेर है प्यारे, नजर का फेर है प्यारे। तू बहकावे में न आना है उसका सब जग जाना, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना। चार के आठ तू कर ले, आठ के साठ तू कर ले, रहेगा फिर भी ये खाली, पेट को लाख तू भर ले। चार के आठ तू कर ले, आठ के साठ तू कर ले, रहेगा फिर भी ये खाली, पेट को लाख तू भर ले, पेट को लाख तू भर ले। सीख ले मन को मनाना, सब्र से काम चलाना, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना। जो ना तलवार से होगा वो पल में प्यार से होगा, न कर पाएंगे जो लाखों वो एक दिलदार से होगा। जो ना तलवार से होगा वो पल में प्यार से होगा, न कर पाएंगे जो लाखों वो एक दिलदार से होगा, वो एक दिलदार से होगा। सभी से प्यार निभाना है अपना चलन पुराना, मेरी सूरत पे न जाना, मेरी सूरत पे न जाना, pate ki baat kahega, कहेगा जब भी दीवाना।
तो ये हुआ पूरा गाना। अभी मैं बस ऐसे ही आपको दिखाने के लिए कि सेम नोट है, अंतरा का जो नोट है वो सभी अंतरे का सेम नोट है, इसीलिए मैं गा दिया हूँ। वैसे मैं अभी जस्ट ऐसे ही गाया हूँ, तो इसमें कमियां निकालने के बजाय अगर आप इसमें इसके स्वरों को समझ लें अच्छी तरह तो आप इसे और भी अच्छी तरह गा सकते हैं। और मैं कोशिश करूंगा कि इसके बाद एक पार्ट और बनाऊं जिसमें कि म्यूजिक के साथ साथ मैं इसे रिदम पर गा करके आपको बताऊं। अच्छा, इसमें जो दूसरा म्यूजिक है वो ये था, ध्यान देखें, ध्यान से देखें। सा मा पा धा मा धा पा सा धा पा मा गा मा सा पा। पॉज जो है वो आप रिकॉर्ड के हिसाब से देख लें, मैं आपको केवल स्वर बता देता हूं। सा मा पा धा मा धा पा सा धा पा मा गा मा सा पा सा मा गा नी सा रे ग सा ध नी सा मा गा नी सा रे ग सा। चार के आठ तू कर ले। तो इससे पहले ये म्यूजिक था, ठीक है। और इसके बाद जो पैराग्राफ है, जो ना तलवार से होगा, उसका म्यूजिक इस तरह है। सारे सा नी सा सारे नी सा मा मा पा पा ग मा पा पा ग ग मा मा सा रे ग मा सा सा। ध्यान से देखें फिर से, सारे सा नी सा सारे नी सा मा। स्पीड आप चेक कर लें रिकॉर्ड के आधार पर, या मेरे फाइनल वीडियो में देखेंगे आप। सारे सा नी सा सारे नी सा मा मा पा पा ग ग मा मा सा रे ग मा सा सा मा पा पा ग ग मा मा सा रे ग मा सा सा। और फिर शुरू होगा जो ना तलवार से होगा, ठीक है। तो मैं समझता हूं कि आप इसे समझ गए होंगे। फर्स्ट म्यूजिक, सेकंड म्यूजिक और थर्ड म्यूजिक को मैं बताया हूं आपको। नोट्स अच्छी तरह आप सुन करके लिखते चले जाएं।
ठीक है। और उसके बाद जब आप पूरे म्यूजिक को समझ जाते हैं, गाने के पूरे ट्यून को आप हार्मोनीयम पर बजा लेते हैं, फिर रिकॉर्ड को सुनना शुरू करें, जो ओरिजिनल रिकॉर्ड है उसको सुनना शुरू करें और सुन करके जो नोट्स आप बजाए हैं हार्मोनीयम पर और जो नोट्स आप म्यूजिक के लिए भी रिकॉर्ड लिखे हैं उसे आप मिलाने की कोशिश करें और सुने कि किस तरह से उसको बजाया गया है। क्योंकि मैं जो बजाया हूं बहुत धीमी गति से आपको बताया हूं नोट्स को, लेकिन गाने ओरिजिनल गाने में जो है वो बहुत फास्ट है। ठीक है, तो आप इसे बजाएं और अच्छी तरह प्रैक्टिस करें। और अंत में फिर जाने से पहले ये कहूंगा कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट्स में जरूर से जरूर आप बताएं कि गाना जो है आपको निकालने में क्या दिक्कतें आती है, समझने में क्या दिक्कत होती है आपको, या कैसे आप समझ पा रहे हैं, तो कमेंट्स में निश्चित रूप से लिखें। और अगर अच्छा लगे तो लाइक्स भी करें और लोगों से शेयर भी करें ताकि अधिक से अधिक लोग सीख सके और उसका लाभ उठा सके। ठीक है, फिर दूसरे वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।